Hello everyone, welcome to Kreatryx YouTube channel my dear friends. I am back again with very very interesting and important video for all of you. यार अभी रिसेंटली मैं ना एक वीडियो देख रहा था और मेरे सामने एक बहुत ही अच्छा कोट आया जो मैं सोचा क्यों ना अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर किया जाए, जो कि काफ़ी ट्रू है रियल लाइफ के अंदर और काफ़ी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। आप मेरे पीछे देख सकते हो बेटा एक quote, if you don't sacrifice for what you want, what you want becomes the sacrifice. अब देखो, आप में से बहुत सारे बच्चे इस समय पे जॉब कर रहे होंगे, बहुत सारे बच्चे कॉलेज गोइंग होंगे, उनकी लाइफ में ना बहुत सारी प्रायोरिटीज होती हैं। जैसे कि कॉलेज वाले बच्चों के लिए असाइनमेंट्स होते हैं, कॉलेज वाले बच्चों के लिए, अ, कॉलेज एग्जाम्स होते हैं, दोस्तों के साथ मस्ती भी करना होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। सेम वे में जॉब वालों के साथ जॉब के टास्क कंप्लीट करना, ठीक है, टाइमली आपके ऑफिस पहुंचना, ऑफिस से आना, ट्रैवल, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं which will take you away from your preparation, take you away from your target. ये सारी चीजें आपके लक्ष्य में कंट्रीब्यूट नहीं कर रही हैं, बल्कि आपको आपके लक्ष्य से दूर कर रही हैं। अब लाइफ में अगर हम इतनी सारी प्रायोरिटीज बना लेंगे और उसमें से कुछ भी हम sacrifice करने को तैयार नहीं होंगे, जो चीज हमको चाहिए उसके लिए, हमको क्या चाहिए, हमको एक रैंक चाहिए, हमको एक अच्छी जॉब चाहिए, हमको एक अच्छी पोजीशन चाहिए, अगर उसके लिए हम लोग सेक्रीफाइसेस नहीं करेंगे, सभी चीजों को प्रायोरिटाइज करते रहेंगे, तो बेटा आपके लाइफ में सबसे बड़ा sacrifice हो जाएगा आपका सपना, आपका गोल, आपका ड्रीम। ये चीज sacrifice बन जाएगी। तो that is what it means to say कि यार अगर आपको जो चाहिए उसको sacrifice, उसके लिए सेक्रीफाइसेस नहीं करोगे तो जो चाहिए उसी को आपको sacrifice करना पड़ जाएगा, जो कि बहुत ट्रू है। क्या होता है ना बेटा, आपकी जर्नी में ढेर सारे डिस्ट्रैक्शंस आएंगे, ढेर सारी बार ऐसा आपको लगेगा कि यार ये ना एक शॉर्टकट रास्ता लग रहा है, ये ना एक इजी रास्ता लग रहा है, इसको ले लेता हूं। अगर आप ऐसे बेटा इस तरह के थॉट्स पे अगर आप चले गए तो आप जो लक्ष्य तक पहुंचना चाहते हो वहां तक कभी भी नहीं पहुंच पाओगे। तो छोटे-छोटे बीच-बीच में डिस्ट्रैक्शंस आएंगे, छोटे-छोटे रिवॉर्ड्स आपको लग सकते हैं, छोटे-छोटे प्राइजेस आपको लग सकते हैं, उनको आपको sacrifice करना होगा। अगर आप हर एक रेस में भागने की कोशिश करोगे तो जो सबसे इंपॉर्टेंट रेस है ना वही आपसे छूट जाएगी। तो ये छोटे-छोटे रिवॉर्ड्स, ये छोटी-छोटी रे-, रेसेस आपको sacrifice करनी पड़ेंगी in search of a bigger goal, in search of your dream, in search of your goals. ठीक है, तो आपको ये चीजें sacrifice करनी पड़ती है। जैसे कई बार क्या होता है कि मान लो यार हमें ना, अ, अचानक से दिखता है कि ना यार बहुत अच्छी वैकेंसी आई है कहीं पे, मान लो कहीं पे 25 वैकेंसी, 30 वैकेंसी, 50 वैकेंसी रिलीज हुई है, बट उस एग्जाम का सिलेबस काफी डिफरेंट है from what we are studying for GATE exam, engineering services, civil service, किसी भी एग्जाम के लिए।
अब अगर इस लालच में मैं पड़ गया कि यार ये वैकेंसी मैं क्रैक कर लेता हूं, वो क्रैक होना हो बेटा, बट जिसके लिए आप इतने महीनों से मेहनत कर रहे थे, इतनी शिद्दत से मेहनत कर रहे थे, वो चीज जरूर sacrifice हो जाएगी। तो वही बात है कि बीच में बहुत अट्रैक्टिव चीजें आ सकती हैं जो कि आपको आपके लक्ष्य से दूर करेंगी, बट उन पे नहीं जाना है, उन्हें आपको sacrifice करना होगा ताकि आपका ड्रीम sacrifice ना हो जाए। और इस थॉट पे अगर आप और गहराई से सोचोगे ना, आपकी लाइफ के अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे स्मॉल टाइम प्लेजर्स आपको मिलते हैं, जैसे दोस्तों के साथ जाकर के पार्टी करना, ये बहुत शॉर्ट टर्म में आपको बहुत अच्छी हैप्पीनेस दे देगा, एक बहुत अच्छी फीलिंग दे देगा, लेकिन इसके चक्कर में जो टाइम आपका लूज होगा, जो तैयारी आपकी sacrifice होगी, वो अगेन आपको आपके गोल से दूर कर देगी और आपको आपका गोल sacrifice करना पड़ेगा। तो अब देखो लाइफ में दो तरह के प्लेजर्स हो सकते हैं, एक तो बेटा लॉन्ग टर्म प्लेजर, एक होता है short term pleasure. Short term pleasure कैसे, जैसे आज कुछ अच्छा खा लिया, आज कोई अच्छा मूवी देख लिया, आज कहीं बाहर घूमाए, these are all short term pleasures, they are important. मैं ये नहीं कहता हूं कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इनके चक्कर में अगर आप एक लॉन्ग टर्म हैप्पी लाइफ को sacrifice कर रहे हो, अगर आप अपने गोल को sacrifice कर रहे हो, तो in the long run you will not be happy, क्योंकि जब आपकी उम्र निकल जाएगी, जब वो मौका निकल जाएगा, तब सिर्फ और सिर्फ आप एक रिग्रेट की फीलिंग के साथ जियोगे, आप खुश हो ही नहीं सकते, ये पक्की बात है। तो अगर बेटा खुश होना है जेन्युइनली लॉन्ग टर्म में एक अच्छी लाइफ लीड करनी है, तो कई बार छोटे-छोटे प्लेजर्स को sacrifice करना पड़ेगा, वरना गोल sacrifice हो गया तो आज भले ही रियलाइज ना हो, लेकिन आगे चल के आपको रियलाइज होगा। ऐसे कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स बहुत बार सोचते हैं यार कि एक शॉर्टकट वे है सक्सेस का कि एक आईटी जॉब हम लोग पकड़ लें, और उसके चक्कर में हमने जितनी भी शिद्दत से मेहनत की होती है GATE एग्जाम के लिए, इंजीनियरिंग के लिए, उस सबको गिव अप करके हम एक आईटी सेक्टर में स्विच कर जाते हैं और इमीडिएट प्लेजर मिलता है यार, पच्चीस हजार तीस हजार रुपए अकाउंट में आने लगते हैं, अपनी शर्तों पे जिंदगी जीने लगते हैं, एंजॉय करने लग जाते हैं। लेकिन ये शॉर्ट टर्म प्लेजर तब जाके हमें हर्ट करता है जब हम देखते हैं हमारे कलीग्स, हमारे दोस्त, वो आज हमसे बहुत ज्यादा कमा रहे हैं, वो हमसे लाइफ के अंदर बहुत आगे हैं, तब हमें एक रिग्रेट फील होता है, यार नहीं छोड़ना चाहिए था, अगर और थोड़ी मेहनत करता तो शायद अपने गोल को मैं अचीव कर सकता था। बट तब बेटा लौटने के लिए बहुत देर हो चुकी रहती है, और जो लोग लौट के भी आते हैं they are not able to do as well, क्योंकि वो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट से टच छोड़ चुके होते हैं। तो हमेशा ध्यान रखें सैक्रिफाइसेस जरूरी हैं, बस ये ध्यान रखिए आप इवेंचुअली चेज क्या करना चाहते हो। छोटे-छोटे गेम्स में मत फंसिएगा, छोटे-छोटे लक्ष्य के पीछे मत भागिएगा। अगर आपका एक बहुत बड़ा एम, बहुत बड़ा गोल है, उसके लिए हो सकता है छोटी-छोटी चीजों को आपको sacrifice करना पड़े। Be ready to do that, but keep on reminding yourself what you actually want in life, what is your ultimate goal, and whether a certain thing coming your way will take you closer to your goal. If not, let it be.
अगर कोई भी चीज आपके रास्ते में आ रही है और आपको आपके लक्ष्य तक नहीं पहुंचा रही है तो उसे जाने दीजिए, उसको चेज मत कीजिए, क्योंकि छोटी-छोटी चीजों को चेज करते हुए कहीं आप अपने मार्ग से ना भटक जाएं, कहीं आप अपने लक्ष्य को ना भूल जाएं। इसलिए don't sacrifice your goal, make small small sacrifices for your goal, make sure that you reach your goal. तो ये बात को दिमाग में रखिएगा, बहुत अच्छा सा थॉट था तो मैंने सोचा अपने स्टूडेंट्स के साथ जरूर शेयर किया जाए। इसके अलावा देखो, अगर GATE 24-25 वाले बच्चे इस सेशन को देख रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो मैं उनको एक चीज बोलना चाहूंगा भाई कि अभी आपके पास ना एक मौका है बेटा कि Unacademy Subscription के अभी प्राइजेस बढ़े नहीं है, बढ़ने वाले हैं। तो अभी जो मिनिमम प्राइजेस है ना उस पर भी आपको 20% ऑफ मिल रहा है। आप ankitese कोड से आप ज्वाइन कर सकते हो। इस कोड का मतलब है मेरी जिम्मेदारी है आपकी तैयारी, जितनी मेहनत लगे, जितने इनिशिएटिव्स लाने पड़े, I will take for you to be successful. ठीक है, जैसे इस बार मैंने प्रॉमिस किया है प्लस पे मैं 8 से 9 सब्जेक्ट आपके कवर करके दूंगा, प्लस और यूट्यूब मिलाकर के I will try and cover the entire syllabus for GATE examination. But अगर आप ankitese कोड लगाते हो तो आप एक फेथ शो कर रहे हो मेरे अंदर, आप एक फेथ शो कर रहे हो onemanarmy के अंदर कि सर हम आपकी आर्मी का हिस्सा हैं, सर हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ मेहनत कीजिए, हम आपके साथ मेहनत करेंगे और मिलके फोड़ेंगे। और इस पे अभी आपको बेटा 20% ऑफ मिल रहा है, तो देखो बाद में प्राइजेस भी बढ़ जाएंगे, अभी प्राइजेस भी कम है और उस पे 20% ऑफ मिल रहा है यूजिंग द कोड ankitese. ठीक है, और हमारी ऑफलाइन क्लासेस का भी नया बैच आ रहा है बेटा 17 April से। इसमें ढांडे सर कंट्रोल सिस्टम स्टार्ट करें, आप सेंटर पे जाके एडमिशन ले सकते हो, अदरवाइज ये क्यूआर कोड स्कैन करके भी आप एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है, और ये लेटेस्ट बैच है बेटा 31 मार्च से स्टार्ट हुआ था, इसमें आदित्य सर कंट्रोल करा रहे हैं। अब हमारे जो नए बैचेस आ रहे हैं इलेक्ट्रिकल और ईसीई के लिए वो 14 ऑफ April से स्टार्ट होंगे। But make sure that you use the code ankitese and join Unacademy as soon as possible. I will see you soon with more initiatives. बहुत सारे इनिशिएटिव्स प्लान्ड है, एक डेडिकेटेड सेशन करूंगा आप लोगों के लिए क्या-क्या लेके आ रहा हूं, बट पहले चीजों का पूरा सा प्लान हम लोग रेडी कर लें और फिर मैं आपके सामने और इनिशिएटिव्स पेश करता हूं। बेटा ये जान लो, April मिड, April मंथ का सेकेंड हाफ और मई आपके लिए बहुत गोल्डन मंथ्स होने वाले हैं, बहुत कुछ यूट्यूब पे मचाने वाले हैं, बहुत मजा आने वाला है। तो फटाफट से आप डिसीजन लीजिए, आपका गोल क्या है, आपको क्या चेज करना है, और मेरे साथ जुड़िए अपनी इस जर्नी के अंदर using the code ankitese. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेट्स क्रैक इट।